साम दर्द है नहीं देखना था वो मैच इट वाज़ अ हॉरिबल डिस्प्ले ऑफ फुटबॉल बाई एट के मोहन बगान तो देखो गाईज इस वीडियो के थुरू हमनों बात करेंगी कि वोट वेंट रॉंग फॉर एट के मोहन बगान तो मुझे लगता है कि आप लोग भी मेरी तरह का आउट प्ले और आउट क्लास करेगी हर डाइमेंशन में फुटबॉल के और इतना खरेंडर्स डिस्प्ले ऑफ फुटबॉल एटी के मोहन बगान दिखाएगी हमें तो मुझे से टीफसी की बात करूं तो कल शाम के मैच में देवर प्रेसिंग बेटर देन अस देवर फास तो एटी के मोन बगान के स्टार्टिंग 11 को देखे मैं बस यही चीज पूछना चाहूंगा उनके कोट से की बाई बैलन्स कहां पर है तो ठीक है यू है यू हाव अबुमो ऑन दा फील्ड यू हाव जॉनी कौको ऑन दा फील्ड यू है रोय कृष्णा मनवीर सेंग लिस् जॉनी कौको रोय कृष्णा को तो इन तक अब बॉमो पुचाने का किसका काम है मुझे परस्नली लगता कि हबास का कल के मैच में यह टाक्टिक रहा होगा कि डिफेंस या फिर मिड़ फील्ड से एक लॉंग बॉल आएगी कौको बुमो ऑन या कृष्णा में से किसी एक को फिर अपने इंडिविज्वल स्किल के दम पे ये लोग एक या दो प्लेयर्स को बीट करेंगे जो कि इनके पास केपिबिलिटीज हैं और फिर दूसरे के लिए पास या थ्रू बॉल निकालेंगे और अगला बंदा गोल मारेगा और इस तरह एट के मोहन बगान जीतेगी मैच को तो ये तो फिर मैं बोलूँगा ये तो चमतकार को नमशकार वाला टाक्टिक है मेरे साब से अंटोनियो लोपेस हबास के तरफ से तो ठीक है ये टाक्टिक अगेंस्ट एसीश्ट बिंगॉल काम किया अगेंस्ट केरला बलाश्टस काम किया पर क्यों किया क्योंकि वो टीम्स आपसे दब के खेल रही थी, आपसे थोड़ा सा डर कर खेल रही थी, पर ये मुंबई सिटी एफसी है, ये आपसे ना दबने वाली है, ना आपसे डरने वाली है, अब यहां पर क्या हुआ, अन्टोनियो लोपेस अबास के लिए मैं बताता हूँ, लॉंग बॉल आ रही थी, मानलो जॉनिको को यहां है, और यहां से लॉंग बॉल आईगी, लॉंग बॉल आई, जॉनिको के पास कंट्रोल करने तक का भी मौका नहीं था बॉल के लिए, क्योंकि फटा फट से मुंबई सिटी एफसी के कम से कम दो खिलाडी इन्हें आके प्रेस करेंगे, इन्हें आके मार्क करेंगे, जो की हमें देखने को नहीं मिला, पहले दो गेम्स में, एटी के मुंबगान के लिए, एसीस्ट बिंगॉल या फिर केरला ब्लास्ट इस एफसी की तरफ से, तो यह एक फरक था, प्लस आपका जो फ्रंट थ्री था, वो प्रेस भी नहीं कर रह रहे थे, राइट विंग पे, कभी लेफ्ट विंग पे, कभी सीडा इगोर अंगुलो, कभी कसीनियू, और वहां पे हो रहा था, लिंक का प्ले, एंड वर रियली डिस्ट्रॉइंग अर डिफेंस, तो सीधी सी बात है, शायद से फर्स आफ में यह टाक्टिक बैक फायर कर तो जौनी कोगो को दीपरतांगरी की जगा मिट फील्ड में डालते, प्रबीर दास को बोते हैं विंग बैक की पोजिशन लीजिए, और आगे बेज देते हैं मनवीर सिंग को रोय कर्शना के साथ, और हीवो गुमोस को उतारते हैं अटाकिं मिट फील्ड में, 3-5-2 से ही करते हैं पर थोड़े से चेंजेस ला देते हैं प्लेयर्स में तो फिर शायद से फरक पड़ सकता था और हम एक रिस्पेक्टेबल स्कोर लाइन तक जा सकते थे, साथी साथ रोय कृष्णा गईस तो कल के मैच में थूराओ 90 मिनिट्स मुर्तादा फॉल हैड दी, अपर हैं विडियो में कहा तो अगर ऐसा कुछ बोल्ड डिसीजन लिया जाता तो हमारे पास आगे अटाक में तो काफी जादा लंबे चोड़े, फिजिकल स्ट्राइकर्स हो जाते हैं मनवीर सिंग और लेविल्यम्स के रूप में तो ये बोल्ड डिसीजन भी लिया जा सकता था, ख तो कि ठीक है, on paper you are the best, side in ISL और ये मैं अभी भी कहता हूँ, पर जो बाकी coaches है, उन्होंने आपकी कमियां देख लिये इस match में तो वे भी similar kind of tactics अपनानी की कुशिश कर सकते हैं आपके against, तो आपको smart enough होना होगा और बिल्कुल spot on होना होगा अपने tactics के साथ, तो guys ये थे मेर opinion, आपकी क्या opinion है आप नीचे, comment box में comment करके मुझे बता सकते हैं, so thank you for watching this video, मिलते हैं अगली video में, peace out